Hello friends, welcome to this new video. और आज की इस वीडियो में हम जो है हमारे नेटवर्क का speed test जो है वो करेंगे कि हमारी कितनी Mbps की जो स्पीड है वो हमारा internet प्रोवाइड कर रहा है, चाहे वो अपलोडिंग स्पीड हो चाहे या फिर वो डाउनलोडिंग स्पीड हो। तो उसके लिए सबसे पहले हमें कोई भी हमारे ID या फिर नोटबुक पे आ जाना है। मैं यहाँ पे JUPYTER NOTEBOOK का यूज़ कर रहा हूँ हमारे python के अंदर। So I am in the JUPYTER notebook और यहाँ पे मैं फर्स्ट सेल के अंदर जो है हमारी एक लाइब्रेरी को इंस्टॉल करूँगा जो कि कुछ फंक्शंस की हेल्प से हमें बताएगी कि हमारा speed test कितना है। सबसे पहले मैंने यहाँ पे हमारे फर्स्ट सेल में टाइप कर दिया pip install speedtest CLI, यानी कि मुझे speedtest CLI नाम की एक लाइब्रेरी का यूज़ करना है जो कि मुझे बताएगी कि मेरी कितनी स्पीड जो है मेरा नेटवर्क सर्विस प्रोवाइडर मुझे प्रोवाइड कर रहा है। तो मैं जैसे ही इसे शिफ्ट एंटर के साथ रन करूँगा ये कुछ पैकेजेस को इंस्टॉल करेगा मेरे सिस्टम के अंदर जो कि हेल्प करेंगे हमारे उन फंक्शंस को यूज़ करने में। तो जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पे मैसेज आ रहा है requirement already satisfied. It means हमारा जो speed test CLI library है वो मेरे इस सिस्टम के अंदर ऑलरेडी है क्योंकि मैं इसको पहले यूज़ कर चुका हूँ। नेक्स्ट इस सेल के अंदर जो है हम टाइप करेंगे from speed test import speed test. यहाँ पे जो है speed test लाइब्रेरी जो अभी हमने इंस्टॉल की है उसका speed test नाम का एक पर्टिकुलर फंक्शन है जिसे मैंने यहाँ पे इंपोर्ट करा लिया है मेरे सिस्टम के अंदर। और speed test लाइब्रेरी का S जो है वो यहाँ पे स्मॉल है और speed test function का जो S है वो यहाँ पे कैपिटल है because ये फंक्शन और लाइब्रेरी इन दोनों के नेम को डिफ्रेंशिएट करता है। तो इस लाइन की हेल्प से मैंने speed test लाइब्रेरी के अंदर एक speed test फंक्शन जो है उसे इंपोर्ट करा लिया मेरे सिस्टम के अंदर, मेरी नोटबुक के अंदर। एंड then मैंने मेरे एक st नाम के वेरिएबल के अंदर इस speed test फंक्शन के जो भी पैरामीटर्स थे वो मैंने यहाँ पे स्टोर करा लिए। यानी अब मैं speed test को जो है एज st use कर सकता हूँ because जिस speed test नाम के जितने भी फंक्शंस या पैरामीटर्स थे वो मेरे अब एक st नाम के वेरिएबल में स्टोर है। नेक्स्ट मैंने क्या किया, प्रिंट कराया your connections downloading speed is, ये मैंने सिंपल एक मैसेज दिया प्रिंट कमांड के अंदर। उसके बाद कॉमा की हेल्प से मैंने यहाँ पे क्या किया, कॉमा st.download, यानी कि st जो भी हमने speed test फंक्शन के अंदर पैरामीटर स्टोर कराए थे उसका यूज करते हुए download फंक्शन जो मेरा एक speed test लाइब्रेरी का फंक्शन है st.download और डिवाइड बाय 1024 का स्क्वायर। इसको भी हम जानेंगे हमने क्यों किया, लेकिन st.download function हमारा क्या करेगा, हमारी डाउनलोडिंग स्पीड जो है सर्वर की उसको प्रिंट कर देगा, बट वो प्रिंट करेगा बाइट्स की फॉर्म में। तो उस बाइट को हमने मेगाबाइट्स में यानी कि MBs के अंदर हमने कन्वर्ट करने के लिए क्या किया, 1024 के स्क्वायर के साथ डिवाइड कर दिया और कॉमा MB पर सेकंड का अगेन एक मैसेज दे दिया। तो ये कंप्लीट लाइन मेरी क्या करेगी, और कनेक्शन डाउनलोडिंग स्पीड is, जो भी मेरी डाउनलोडिंग स्पीड होगी Mbps के अंदर और Mbps यहाँ पे हमारा प्रोड्यूस कर देगी आउटपुट के अंदर। नेक्स्ट लाइन हमने यहाँ पे टाइप की print your connections upload speed is, यानी जो अपलोडिंग की स्पीड है, कोई भी फाइल हम अपलोड करते हैं हमारे सिस्टम के अंदर या किसी भी फोल्डर के अंदर, तो उस टाइम पे अपलोडिंग स्पीड कितनी है। तो st.upload function का यूज़ किया, अगेन speed test library का एक फंक्शन है, और अगेन उसे 1024 यानी कि 1024 जो कि 1 किलोबाइट के इक्वल होता है, उसका स्क्वायर हमने डिवाइड कर दिया इस बाइट वाली स्पीड के साथ, जो कि हमें आउटपुट देगा Mbps में, यानी कि मेगाबाइट्स पर सेकेंड में। तो ये सिंपली सी 4 लाइन का कोड लिखा हमने, जिसके अंदर हमने speed test लाइब्रेरी का यूज़ किया। speed test लाइब्रेरी के जितने भी फंक्शंस थे उसको st नाम के वेरिएबल में स्टोर कराया और सिंपल st.download और st.upload function का यूज़ करते हुए हमने क्या किया, शेल को जो है रन कर दिया। जैसे मैं शेल को रन करूंगा आप यहाँ पे आउटपुट देखेंगे अभी कि मेरा जो कनेक्शन है उसकी डाउनलोडिंग स्पीड कितनी है और उसकी अपलोडिंग स्पीड कितनी है। So let's wait for the output. तो जैसे कि आपने देखा यहाँ पे अभी एक मैसेज आया, your connections downloading speed is 46.7862 something Mbps, यानी अभी मेरे सिस्टम की जो डाउनलोडिंग स्पीड है, जो भी मैं नेटवर्क का यूज़ कर रहा हूँ उसकी स्पीड आती है मेरी 46.7 Mbps, और जो कनेक्शंस की अपलोडिंग स्पीड है, यानी जो मैं किसी फाइल्स को या किसी भी फोल्डर्स को अपलोड करता हूँ किसी साइट पे या किसी भी प्लेस पे, तो उसकी जो मेरी अपलोडिंग स्पीड है वो मेरी 47.9 यानी अप्रोक्सीमेटली 48 Mbps पर सेकेंड। तो ये एक छोटा सा कोड था जिसकी हेल्प से जो हमने, या फिर बोल सकते हैं एक छोटा सा प्रोजेक्ट था python का, जिसकी हेल्प से हमने क्या किया, एक सिंपल speed test लाइब्रेरी का यूज़ किया। speed test फंक्शन के कुछ Functions st.download और st.upload function का यूज़ करते हुए हमने डाउनलोडिंग और अपलोडिंग स्पीड हमने मेजर की हमारे नेटवर्क सर्विस प्रोवाइडर की।